नमस्कार, sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम ये सुंदर सा बार्डर का design ladies Gents किसी भी sweater में डालें, sweater, pullover, cardigan कहीं भी डाल सकते हैं। बनाने में बहुत आसान है और देखने में एकदम रेडीमेड जैसा इसका लुक है। बहुत ही प्यारा ये बार्डर दिख रहा है। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। टू रो रिपीट पैटर्न है, दो सलाइयों में दोहराया जाने वाला design है और इसके लिए हमको तीन के गुणा से मल्टीपल ऑफ थ्री स्टिचेस की ज़रूरत है। तो जो फंदे तीन के भाग में हो जाएं, जैसे तीन तीन तीन, इस तरह से जो बट जाएं तीन के भाग में, उतने हमको फंदे लेने हैं। और बहुत ही आसान है, हर कोई इसको बना सकता है। design बहुत ही सुंदर है, तो आशा है आप इसको पसंद करेंगे। रो वन, ये मैंने एक छोटा सा सैंपल बनाकर रखा है कि हम जल्दी से देख सकें, टाइम ज़्यादा ना लगे। तो देखिए कितना सुंदर इस कलर में भी ये दिखाई दे रहा है। सीधी तरफ से design शुरू होगा। जब हम फंदे डालते हैं, अगर हम उल्टी तरफ हैं तो एक सलाई हम पूरी उल्टी बुनकर सीधी तरफ आकर बार्डर का design शुरू करेंगे। रो वन, पहली सलाई, पहला फंदा नॉर्मल सीधा बुना जाएगा। अब जो बुनाई दोहराई जाएगी, ये किनारे का एक अकेला फंदा है, जो बुनाई दोहराई जाएगी वो है एक फंदा उल्टा, purl वन, और उसके बाद दो फंदे सीधे बुनने हैं, नॉर्मल वाले सीधे नहीं, उनको पीछे की तरफ से knit थ्रू बैक लूप पीछे की तरफ से सलाई डालनी है और इस तरह से ऊन को लपेटकर फिर हमको सीधा बुनना है। एक फंदा हमने सीधा बुना, दूसरे फंदे में फिर हमने पीछे की तरफ सलाई डाली और इस तरह से, इस तरह से नहीं लपेटना है, इस तरह से लपेटकर और हमने दूसरा फंदा सीधा बुना। तो यही दोहराना है, एक फंदा नॉर्मल उल्टा और दो फंदे पीछे की तरफ से इस तरह से ऊन डालकर सीधे बुनने हैं। एक सीधा बुना, फिर ये दूसरे में सलाई डाली, इस तरह से दूसरा सीधा बुना। यही आपके जितने भी फंदे हैं इसी तरह से बुनेंगे, एक उल्टा और एक फंदा थ्रू बैक लूप सीधा, दूसरा सीधा फंदा पीछे की तरफ से, इस तरह से। बस इसी तरह से देखो हम ये अपने बीच के सारे फंदों को बुनते हुए आ रहे हैं। अब हमारे आखिरी में रह गए दो फंदे।
अब इन दो फंदों को हमको क्या करना है, ये है अकेला नॉर्मल एक उल्टा फंदा और ये है अकेला एक नॉर्मल सीधा फंदा। इस तरह से हमने रो वन पूरी करी। अब हम आ गए रो टू, दूसरी सलाई पर। देखिए पहला फंदा उल्टा। चलो इससे पहले मैं दिखा दूं आपको, बताती हूँ। इसको कहते हैं जो जैसा दिख रहा है, ये सीधे दिख रहे हैं ये सीधे बुने जाएंगे, ये उल्टे दिख रहे हैं ये उल्टे बुने जाएंगे। बस इस बॉर्डर के डिज़ाइन में सीधे फंदों को हम बैक साइड से, पीछे की तरफ से बुन रहे हैं। तो ये पहला फंदा हमने रो टू में पहला फंदा उल्टा बुना और दूसरा फंदा पीछे की तरफ से वैसे ही सीधा बुना। फिर अगले दो फंदे हमको उल्टे बुनने हैं, ये हमको दोहराना है बार बार। एक फंदा पीछे से बैक साइड से, पीछे की तरफ से इसी तरह से सीधा और दो फंदे उल्टे। ये हम बार बार दोहराते हुए लास्ट में पहुंचेंगे और लास्ट के दो फंदों को हमें कैसे बुनना है वो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये एक फंदा सीधा और दो फंदे नॉर्मल उल्टे। उल्टे में हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ जो हमारे सीधे फंदे हैं उनको हमें इस तरह से बुनना है पीछे की तरफ से। तो ये हम बुनते बुनते आए, आखिर में हमारे दो फंदे उल्टे हो गए। अब एक सीधा फंदा बचा है, एक उल्टा फंदा बचा है। तो अब सीधे फंदे को पीछे से ही बुनना है और उल्टे फंदे को नॉर्मल बुनना है। इस तरह से हमारी रो टू पूरी हो गई और आसान है डिज़ाइन, आपने देखा। मैं फिर से इन दो लाइनों को एक बार दोहरा कर दिखाती हूँ। देखिए, पहला फंदा नॉर्मल सीधा, ये दोहराया नहीं जाएगा, दोहराया जाएगा डिज़ाइन एक फंदा उल्टा और दो फंदे पीछे की तरफ से सीधे, ये बैक साइड से थ्रू बैक लूप, ये पीछे की तरफ से दो फंदे सीधे। फिर से एक फंदा उल्टा और दो फंदे सीधे, एक फंदा सीधा हो गया, दूसरा फंदा सीधा हो गया, फिर से एक फंदा उल्टा हो गया और दो फंदे हमको सीधे बुनने हैं। एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा, पहुंच गए हम लास्ट में। लास्ट के दो फंदे हैं, इनको नॉर्मल एक उल्टा बुनना है और नॉर्मल एक सीधा बुनना है। तो ये रो वन हमने बुनी। अब हम रो टू भी थोड़ा सा देख लेते हैं। एक फंदा हमारा उल्टा, पहला वाला फंदा हमारा उल्टा है, ये दोहराया नहीं जाएगा, दोहराया जाएगा एक फंदा पीछे की तरफ से सीधा और दो फंदे उल्टे। एक फंदा पीछे की तरफ से सीधा बुनना है और ऊन को ऐसे डालना है और दो फंदे उल्टे, ये एक फंदा उल्टा और ये दूसरा फंदा उल्टा। बस ये हमारी रो टू दूसरी सिलाई इस तरह से बुनी जाएगी। कितना सुंदर, कितना आसान ये डिज़ाइन है बॉर्डर का। आप इसको ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन ज़रूर दबाया करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया करें। अब लीजिए आखिरी दो फंदे बचे हैं, सीधा फंदा पीछे की तरफ से ही बुना जाएगा और उल्टा फंदा नॉर्मल। तो इस तरह से हमने ये सुंदर सा बॉर्डर का डिज़ाइन आज देखा। आशा है आपको यह बॉर्डर का डिज़ाइन अच्छा लगा है। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन ज़रूर दबाया करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया करें, इससे चैनल बूस्ट होता है। और इसके अलावा भी अनेक शॉल, मफलर, टोपी बहुत सुंदर सुंदर ट्यूटोरियल्स हैं, उनको भी आप ज़रूर देखें। और इस बॉर्डर के डिज़ाइन को तो आप ज़रूर ही कहीं भी sweater, cardigan, pullover, ladies, gents कहीं भी डालें, बेहतरीन डिज़ाइन है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।